अगली खबर में बात करते हैं रीवा की, जहां कलेक्ट्रेट के बाढ़ सागर सभागार में आयोजित बैठक में कलेक्टर ने कहा कि कुपोषण को दूर करने के लिए लगातार प्रयास करें। शिशुओं तथा गर्भवती माताओं के सही पोषण के लिए आवश्यक आहार के साथ-साथ परिवार के सदस्यों को सही सलाह की भी आवश्यकता है। कुपोषण को दूर करने तथा हाई रिस्क गर्भवती माताओं की स्वास्थ्य रक्षा के लिए जिले भर में अभियान चलाया जाएगा। अभियान के प्रथम चरण में हाई रिस्क गर्भवती महिलाओं के स्वास्थ्य की जांच तथा आवश्यक होने पर उन्हें खून चढ़ाने के लिए सभी विकास खंडों में शिविर लगाए जा रहे हैं। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी हाई रिस्क महिलाओं की सूची बनाकर उनके स्वास्थ्य के जांच की उचित व्यवस्था करें। शिविरों के लिए स्त्री रोग विशेषज्ञ तथा अन्य डॉक्टर तैनात करें। कलेक्टर ने कहा कि जिला चिकित्सालय में उपचार की आधुनिकतम सुविधाएं उपलब्ध हो गई हैं। विकास खंडों से रेफर होने वाले रोगी सीधे जिला चिकित्सालय में भर्ती करें। यहां भर्ती होने वाले रोगियों के उपचार के लिए सिविल सर्जन, डॉक्टरों तथा अन्य चिकित्सा कर्मियों की तैनाती करें। हाई रिस्क गर्भवती महिलाओं को आईसीयू वार्ड में भर्ती कर उपचार करें। जिला अस्पताल में रोगियों के पंजीयन तथा ओपीडी की पर्ची कटाने की व्यवस्था का सरलीकरण करें। काउंटर में ऑनलाइन फीस भुगतान सुनिश्चित करें। रेफरल रोगियों का पंजीयन चिकित्सा कर्मी ही कर दें, जिससे उन्हें जिला अस्पताल पहुंचते ही तत्काल उपचार की सुविधा मिल जाए। रोगियों को पंजीयन के लिए भटकना ना पड़े। कलेक्टर ने कहा कि कम पोषित बच्चों को सही पोषण आहार तथा दवाएं घर पर ही देकर उनका पोषण स्तर बढ़ाया जा सकता है। इसके लिए बच्चों की देखभाल करने वालों को जागरूक करना होगा। हर माता अपने बच्चों को स्वस्थ और हंसता खेलता देखना चाहती है। माताओं को जब बच्चों के स्वस्थ रहने के संबंध में सही मार्गदर्शन देंगे तो वे अवश्य अनुसरण करेंगी। बैठक में हाई रिस्क एनीमिक महिलाओं तथा हाई ब्लड प्रेशर से ग्रस्त गर्भवती महिला की जांच एवं उपचार के लिए शिविर लगाने का सुझाव दिया गया। बैठक में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी doctor N N Mishra, DPM doctor Arpita Singh, civil surgeon doctor PK Gupta, सहायक संचालक महिला एवं बाल विकास आशीष दुबे तथा अन्य चिकित्सा अधिकारी उपस्थित रहे।